हेलो दोस्तों, बात कर लेते हैं Monday को मार्केट कैसी रहेगी, कैसे हमारा ट्रेड प्लान रह सकता है, किन लेवल्स पे बाजार प्रॉफिट बुकिंग की तरफ जा सकता है। मेरे को पता है मैक्सिमम रिटेलर ने अपसाइड की पोजीशन बनाई होगी, बुलिश मोमेंटम का सोच रहे होंगे। और अगर आप डाउ जोन को अभी देखेंगे, जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, ऑलमोस्ट 300 प्लस पॉइंट पे ट्रेड कर रहा है, 185 प्लस पॉइंट है नैस्डैक। ग्लोबल मूड माहौल बहुत पॉजिटिव है, बट Monday को Gap up के बाद में बाजार में बड़ी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, जिसके चांसेस बनते हैं। गाइस नए हो चैनल पे लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, टेलीग्राम पे आप ज्वाइन कर लेना, Instagram पे फॉलो। डिटेल में समझते हैं, थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा आपको, पूरा मूड माहौल समझ आ जाएगा, राइट। तो शुरू करते हैं फिर आगे। nifty ने आज क्या किया? nifty कल, आज और परसों तीन दिनों से कंसोलिडेट कर रहा है अपर लेवल पे। और अगर आप देखोगे 850 को कल भी रीच किया, कल भी वहां से प्रॉफिट बुकिंग आई, आज भी बाजार ने 823 के आसपास आके क्लोज किया, हाई लगा 24,860-70 के आसपास का। क्यों अपसाइड के लिए स्ट्रेंथ नहीं पकड़ रहा? आपसे शेयर किया था जब मार्केट यहां से फॉल करी थी कि ये एक सप्लाई जोन में कन्वर्ट हुआ है, स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन, इसको ब्रेक करना बाजार के लिए इतना इजी नहीं होगा। और दो ट्रेडिंग सेशन से तो आपने देख भी लिया, फॉल कर रहा है यहां से कंटिन्यू। अब Monday को Gap up होने के चांसेस हाई हैं कि हो सकता है Gap up हो बाजार। अगर Gap up मिलता है आपको तो अपसाइड में 24,900 से लेके 920 तक बाजार के लिए एक रेजिस्टेंस पॉइंट बनता है। इनफैक्ट अगर बाजार में एक्स्ट्राऑर्डिनरी बुलिश मोमेंटम बनता भी है, 24,950 मैक्सिमम 50-60 इतना मान लो, ये मार्केट में अपसाइड का एक लेवल आ सकता है अगर Gap up ओपन हुई तो, ठीक है, जिसके चांसेस हैं भी जिस हिसाब से मूड माहौल है। पॉवेल साहब की स्पीच भी आप देख लो, आज के जो यूएस का बाजार भाग रहा है, रेट कट के लिए चांसेस बन सकते हैं। और कल मैंने आपसे शेयर किया भी कि अगर ये मूड माहौल बनता भी है रेट कट वाला तो 200-300 पॉइंट का मूव मिल सकता है, उतने ही चांसेस हैं। अपसाइड में जितने समझदार ट्रेडर होंगे, ये रिटेलर की बात नहीं है, इस कंसोलिडेशन के बाद में हर कोई सोचेगा कि ब्रेकआउट के बाद में अपसाइड का ट्रेड आएगा, Gap up होना लाजमी है। अब अगर बाई चांस बाजार फ्लैट ओपन होता है तो क्या ट्रेड प्लान रह सकता है? अगर फ्लैट ओपन होता है, हाई चांसेस हैं बाजार पहले डाउनफॉल की तरफ जाए रेदर देन अपसाइड में जाने के लिए। इसका रीजन समझते हैं डिटेल में, चार्ट को करते हैं 5 मिनट के टाइम बेसिस पे, फिर आपको डिटेल में समझ आएगा हॉल्ट एरिया कहां से रिवर्सल आ सकता है। इसके बाद में हम banknifty को देखेंगे, फिर midcap की एक्सपायरी है Monday को, तो डिटेल में समझेंगे कि कैसे ट्रेड प्लान हो सकता है।
और Monday को गाइस मैं जा रहा हूँ कैलाश यात्रा पे, जय भोले बोल देना कमेंट में, है ना। चौदह दिनों के लिए यात्रा ओपन होती है मनी महेश में। और संडे को मैं यहाँ से निकल रहा हूँ, Monday को ट्यूसडे को नेक्स्ट वीक मैं यात्रा पे रहूँगा, जब आपके पास में जो एडवांस फार्मूला लर्निंग सीरीज आ रखी है, फर्स्ट एपिसोड रिलीज कर चुका हूँ, आपने देखा भी होगा। कमेंट करके ज़रूर बताना जो आप सीख रहे हो मैजिकल लेवल्स की कैलकुलेशन। सेकंड एपिसोड में आप सीखोगे father of all paid formulas second part, जिसकी एक्यूरेसी बहुत हाई है। नेक्स्ट वीडियो आपके पास में, अ, संडे शाम को या मे बी Monday को आ जाएगा, नेक्स्ट वीक आती रहेगी सीरीज, तो उसको वॉच करना, एनालिसिस करना, ट्रेड प्लान करना, कहां से ट्रेड लोगे, सब चीजें क्लियर हैं जितना मैक्सिमम हो सकता है। अब देख लेते हैं पांच मिनट के चार्ट पे बाजार का कैसा मूड माहौल रह सकता है। साइडवेज रहा पूरा दिन, कल भी साइडवेज था, आज भी साइडवेज रहा और क्लोज कर दिया है ऑलमोस्ट चौबीस हजार आठ सौ तेईस के आसपास। बाजार ने कंसोलिडेट किया है अपर लेवल्स पे। अब अप साइड में Gap up के तो लेवल्स आपके साथ डिस्कस कर लिए। अगर फ्लैट ओपन होता है और रेजिस्टेंस लेता है चौबीस हजार आठ सौ अस्सी और नौ सौ के आसपास से फॉल करना शुरू करता है, तो हो सकता है कि बाजार इस ट्रेंड लाइन को, इस जो स्ट्रेंथ है इसको लूज करे और डाउन साइड में चौबीस हजार सात सौ पचास और मे बी चौबीस हजार छह सौ अस्सी तक का एक डिप लगाए। अच्छा, ये तो हम अज्यूम कर रहे हैं। अब हम देख लेते हैं ऑप्शन प्रोफाइल पे कि बाजार में स्टॉप losses कहां पे पड़े हुए हैं सबके। तो अगर आप देखोगे मैक्सिमम स्टॉप losses चौबीस हजार पांच सौ पे अभी भी गाइस इंटैक्ट हैं। बाजार यहां पे नेक्स्ट वीक में ट्रैप करने के लिए आ सकता है, पॉसिबिलिटी है। जो बाजार में मैक्सिमम स्टॉप losses मिलेंगे खाने के लिए वो यहीं पे मिलेंगे। और नेक्स्ट बेस्ट स्टॉप losses कहां पे हैं, पच्चीस हजार पे। अब पच्चीस हजार बड़ा ऑब्वियस सा लेवल है, इसके लिए सबने ट्राई किया होगा, किया है ना, आप लोगों ने भी कॉल बाई करी होगी कि पच्चीस हजार की तरफ पहले जाएगा। तो जो ऑब्वियस लेवल है जहां पे सबको लग सकता है, तो हो सकता है बाजार चौबीस हजार नौ सौ अस्सी, नौ सौ बीस के आसपास से फिर से शिफ्ट हो। तो बाजार हो सकता है कि अप साइड में पच्चीस हजार जाने से पहले अगर बाजार को पच्चीस हजार पांच सौ तक जाना है तो पहले चौबीस हजार पांच सौ को ट्रैप करे, फिर आपको पच्चीस हजार के अप साइड में ट्रेड करता हुआ देखिए नेक्स्ट वीक में ही। ये रेंज बनी हुई है बाजार की। और चौबीस हजार आठ सौ के आसपास अगर आप देखोगे मेजर सपोर्ट रिटेलर के स्टॉप losses क्रिएट हो गए हैं चौबीस हजार आठ सौ पे, तो इनको ट्रैप करने के लिए एक डिप पॉसिबल है। ये आपको ऑप्शन प्रोफाइल का डाटा इंडिकेट कर रहा है। अच्छा, ऑप्शन प्रोफाइल का डाटा तो चौबीस हजार पांच सौ आपको बोल रहा है, बट इसकी कंफर्मेशन क्या है, तो इसके लिए हम चलते हैं डे के चार्ट पे फिर से, फिर आपको डिटेल में समझ आ जाएगा कि क्यों बोल रहा हूं। बाजार ने 16 अगस्त को एक मूव शुरू करा, 24,350 के नीचे था, 24,200 का डिप भी लगाया और अपसाइड में 24,540 के आसपास क्लोज किया था उस दिन। स्ट्रेट फॉरवर्ड रैली थी। नेक्स्ट डे Gap up और अपर लेवल पे सस्टेन हो रहा है, एक ट्रेंड बना हुआ है अपसाइड के लिए स्ट्रेट फॉरवर्ड। अब अगर आप देखोगे ये कैंडल के अगेंस्ट अभी तक ट्रेड नहीं हुआ है। कौन सी कैंडल है? ये पर्टिकुलर कैंडल। तो हो सकता है एक बारी ट्रैप करने के लिए 24,500 के आसपास में भी 24,480 इस जोन को टेस्ट करने की कोशिश करे। और वैसे भी अगर आप ऐसे देखोगे ना ट्रेंड लाइन डाल के, तो आपको समझ आ जाएगा ये डे का चार्ट है। जैसे ही मार्केट ट्रेंड को ब्रेक करेगी 24,770 के नीचे ट्रेड, यानी कि इस जोन के नीचे ट्रेड करना शुरू करेगी तो वीकनेस बढ़ेगी। ये मैदान खाली है, इन किसी भी कैंडल के अगेंस्ट अभी तक ट्रेड नहीं हुआ है टिल 24,480 तक का। तो नेक्स्ट वीक एक तो मंथली एक्सपायरी है, रेंज आपके पास में 25,000 से लेके 24,500 तक की है और आपको ये दोनों साइड के मूव देखने को मिलेंगे। अब हम देख लेते हैं banknifty के चार्ट को। banknifty में कैसे ट्रेड प्लान रह सकता है। banknifty ने आज 51,000 के लेवल को होल्ड किया, काफी टाइम सस्टेन भी हुआ। आपके साथ में मॉर्निंग के लाइव सेशन में क्या डिस्कस किया था, 51,100 रेजिस्टेंस का काम करेगा बाजार, इसको इमीडिएटली ब्रेक नहीं कर पाएगा। फर्स्ट कैंडल ओपन होती है और आपको ऑलमोस्ट 300 पॉइंट का डिप देखने को मिलता है और बाजार फिर यहीं पे रेंज बाउंड होके घूमता रहा, बट स्ट्रेंथ पकड़ रहा है, अप साइड के लिए बुलिश मोमेंटम पकड़ सकता है अगर 51,100 के ऊपर ट्रेड करना शुरू करता है तो। वीकनेस कब आएगी? अगर बाजार 50,800 के नीचे ट्रेड करना शुरू करता है तो हो सकता है कि एक डिप बाजार 50,600 और मे बी 500 तक आने की कोशिश करे, यहां से बाउंस बैक के चांसेस बनते हैं। यह है लोअर लेवल्स। अब हम बात करेंगे midcap के लिए कैसे रह सकता है ट्रेड प्लान। उससे पहले आपको एफ I S और डी एस की पोजीशन और डाटा को देखना जरूरी है। एफ I S की अगर आप पोजीशन देखोगे, कैश में बाइंग कर रखी है, इसको देख के आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा कि बुलिश हो सकता है बाजार, अच्छी बात है। अगर आप देखोगे इनका ऑप्शन में डेरिवेटिव्स में क्या प्लान है, मैंने आपको क्या कहा, 24,500 भी आपको नेक्स्ट वीक ही दिखा सकता है और 25,000 भी क्रॉस करता हुआ नेक्स्ट वीक में ही आपको देखने को मिल सकता है। पहले 25,000 से पहले एक डिप क्यों लगा सकता है, तो उसके लिए आपके पास में जरूरी है आप एनालिसिस को अच्छे से देखो। अगर आप देखोगे हमारे जितने भी रिटेलर हैं अभी फुल ऑन बुलिश हो रखे हैं।
Fii आपको बुलिश दिख रहे हैं, बट जब मैं आपको डाटा दिखाऊंगा, इनकी करंट पोजीशन दिखाऊंगा तो थोड़ा सा आपको धक्का लगेगा। अगर आप यहां पे देखोगे क्लाइंट की पोजीशन क्या है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बुलिश है, यानी कि अपसाइड के लिए मोमेंटम दे सकता है। प्रो क्या बोल रहे हैं, नेगेटिव है, नेट बेयरिश पोजीशन है, डाउन साइड के लिए फॉल हो सकता है। डीआईएस क्या सोच रहे हैं, डीआईएस ने बहुत मेजर चंक सेल कर रखा है, एग्जैक्ट 24,850 पे सेलिंग में इनका इंटरेस्ट बढ़ता हुआ दिख रहा है डेरिवेटिव्स में, ऑप्शन में, ठीक है। एफआईएस की अगर पोजीशन देखोगे, कॉल सेल कर रखी है अच्छी खासी क्वांटिटी में, तो ओवरऑल तो इनका भी व्यू बेरिश है। हो सकता है Gap up हो बाजार, बड़ी प्रॉफिट बुकिंग की तरफ जाने की कोशिश करे, जैसे मैंने आपके साथ शेयर किया। अब देख लेते हैं midcap को, जिसकी है expiry. Mid cap upper level को होल्ड कर रहा था, आपके साथ में मॉर्निंग में क्या शेयर किया था और कल के वीडियो में भी गाइस इस पे आपका लाइक चाहिए अगर आप एनालिसिस को फॉलो करते हो। मॉर्निंग के लाइव सेशन में थे, बाजार ने अप साइड में ओपन किया 13,100 के आसपास। क्या कहा आपसे कि जितना जल्दी होगा बाजार आज 12,940 के आसपास टेस्ट करने के लिए जरूर आएगा, यहां से बाउंस बैक के चांसेस बन सकते हैं अगर पॉजिटिव टेरिटरी में ट्रेड करता है। यहां से बाजार अगर अपसाइड की स्ट्रेंथ पकड़ता है Gap up होने के बाद में और 12,940 की सपोर्ट लेके, फिर ही आप अपसाइड के लिए सोचोगे, नहीं तो बाजार में आपके लिए बड़ा ट्रैप बन सकता है। हो सकता है आपको 12,870 के आसपास एक डिप में midcap देखने को मिले। कोई भी डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। कोशिश करूंगा जाने से पहले संडे को एक लाइव सेशन करूं आपके साथ में, जिसमें आपके डाउट क्लियर कर दूंगा, जो भी आपके क्वेश्चन होंगे कमेंट बॉक्स में। सो गाइज लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much for watching, bye bye, take care, love you all, खुश रहो, मजे करो जिंदगी।